Good morning dear students. Today we are just going to start our new chapter name work, energy and power. बड़ा आसान सा चैप्टर है, न्यूमेरिकली पॉइंट ऑफ व्यू से भी आप समझ सकते हैं इसको, बड़ा आसान लगेगा आपको। पर किसी भी चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले उसकी जो बेसिक रिक्वायरमेंट्स होती है, बेसिक डील होती है, बेसिक सिस्टम जो है उसका, उसको आपको समझना पड़ेगा। तो without wasting your time I just going to start the definition of work. पहला देखिए work. आपने देखा है कि जब हम किताब पढ़ते हैं तो तब भी हम थक जाते हैं, ऐसा होता है ना आपकी रियल लाइफ के अंदर। अगर आपके सर पे कुछ वज़न रखा हुआ है और आपको मैंने खड़ा कर दिया काफ़ी टाइम तक, फिर भी आप थक जाते हैं। लेकिन अगर हम देखें कि अगर हमने बुक को रीड किया तो हम एक्चुअल में कोई work नहीं कर रहे। क्यों नहीं कर रहे? क्योंकि आपने कोई हार्ड work नहीं किया है। फिजिक्स के अंदर हमें अगर work को डिफाइन करना है, देयर आर सर्टन फार्मूलाज, उन्हीं फार्मूलाज को लेके हम नंबर ऑफ न्यूमेरिकल्स भी सोल्व करेंगे और work की डेफिनेशन को भी समझेंगे। तो डेफिनेशन देखिए क्या है कि work is said to be done. Work जो है कब कहा जाएगा? If on applying a force on a body, if the body is displaces in the direction of applied force, then work is said to be done. तो समझिएगा इस चीज को क्या है। For example we are having this duster, इस डस्टर के ऊपर मैंने फोर्स लगाया। सपोज ये आपका ओरिजिन पर पड़ा हुआ है डस्टर, यानी जीरो पॉइंट पे पड़ा है, रेफरेंस पॉइंट जीरो है। यहां से मैंने इसकी तरफ यहां से धक्का दिया, यहां से हमने धक्का दिया तो ये ऐसे चला गया। तो इट मीन्स डायरेक्शन क्या है आपकी फोर्स की, फोर्स की डायरेक्शन भी इधर है और यह डिस्प्लेसमेंट है जो, अ, यहाँ से इस पॉइंट पे जा रहा है, यानी in the direction of force. तो हम कहेंगे कि डस्टर पे work हुआ है, समझ पा रहे हो, डस्टर पे work हुआ है और किसके द्वारा हुआ है, मेरे द्वारा हुआ है। क्लियर? इन्हीं चीजों को समझते हुए डेफिनेशन को मैं दोबारा रिपीट करता हूं कि work क्या है कि जब हम किसी फोर्स को अप्लाई करते हैं किसी बॉडी पे और वो बॉडी फोर्स की डायरेक्शन में ही आगे खिसक जाए, खिसक जाने का मतलब डिस्प्लेस हो जाए, सर्टेन डिस्टेंस ट्रेवल कर ले, तो हम क्या कहते हैं, work is said to be done. That is the, uh, definition according to your physics subject. Clear? तो इसको नोट डाउन करेंगे। अब बात आती है work done by constant force. Clear? Work done by a constant force, constant force की बात कर रहा हूं मैं। नेक्स्ट ले रहा हूं work done by constant force. Constant force समझते हैं ना, जिसकी वैल्यू लगातार आपकी क्या रहे, सेम रहे। ऐसा नहीं कि पहले 2 न्यूटन है, फिर 3 न्यूटन है, फिर 3.5 न्यूटन है। नो, जो सिस्टम है उसकी जो वैल्यू है इट मे बी कांस्टेंट। कब? जब उसकी वैल्यू चेंज नहीं हो रही। तो आप देखिए कि अगर इसके दो पार्ट हम लेंगे, पहला पार्ट क्या है, पहला पार्ट है अगर फोर्स और डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन सेम हो, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन सेम हो। फॉर एग्जांपल मान लीजिए आपके पास एक बॉडी है, ठीक, ये आपने एक बॉडी ले ली, क्लियर? हमारे पास कोई ब्लॉक है, वुड ब्लॉक है या हमारे पास ब्रिक है, इस ब्रिक के ऊपर हमने यहाँ पर क्या लगाया, सेंटर पे एक प्लस सिंबल लगा लिया। प्लस सिंबल क्यों लगाया, यहाँ पर मैंने इसका दिखा दिया कि ये जीरो है, यानी ग्राफिकल पेपर, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन के अंदर आपको पता है ओरिजिन को हम क्या बोलते हैं, जीरो। तो ये जीरो यहाँ पर आप मान लीजिए, और यहाँ पर हमने दिखा दिया एक लाइन। सपोज यहाँ पर आपके, अ, नंबर फैब्रिकेटेड किए हुए हैं, 1 metre, 2 metre, 3 metre, up to so on, ऐसा कुछ कह सकते हैं हम। अब मान लीजिए यहाँ पर एक फोर्स लगाई है हमने, clear, this is the force. और फोर्स कैसी क्वांटिटी है, सभी को पता है ना फोर्स कैसी क्वांटिटी है, स्केलर या वेक्टर? वेक्टर क्वांटिटी है, क्योंकि फोर्स के पास मैग्नीट्यूड भी है और साथ में डायरेक्शन भी है। तो ये फोर्स आपकी जब मूव करेगी, इस ब्लॉक को मूव करेगी, तो हो सकता है ये ब्लॉक कहां चला जाए, यहां पर चला जाए। क्लियर? अगेन ये प्लस सिंबल मैंने ओरिजिन यानी इसका सेंटर पॉइंट था, मान लीजिए यहां से लेके यहां तक इसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, एस। बेसिकली इसको हम डिस्प्लेसमेंट बोल रहे हैं। एस क्या है आपकी, डिस्प्लेसमेंट है। तो यहां पर जो work डन होगा, वो जो work डन होगा वो क्या होगा आपका, W is equal to F multiply by S. It is very simple, जो कि आपने नाइन्थ में भी पढ़ा है। क्लियर है पिक्चर? नाइन्थ में भी आपने ऐसा पढ़ा है कि W is equal to F S. This is the right formula for the work done in case of the constant force, in case of constant force, क्योंकि फोर्स की वैल्यू यहां पर अगर 10 न्यूटन है तो यहां पर भी 10 है, यहां पर भी 10 है और यहां पर भी 10 है। फोर्स की वैल्यू यहां पर चेंज नहीं हो रही। ध्यान दीजिएगा इस बात पे कि फोर्स की वैल्यू कांस्टेंट है। क्लियर? सिंपल फार्मूला हुआ आपका। अब हम सेकंड केस लेते हैं इसका। सेकंड केस में जनरल लाइफ में आपने नोट किया होगा कि हमारे पास मान लीजिए हमने ये ब्लॉक लिया अगेन, ये हमने एक छोटा सा ब्लॉक अगेन ले लिया, क्लियर, इसका ये सेंटर पॉइंट हमने यहां पर फिक्स कर दिया। मान लीजिए फोर्स आपने ऐसे लगाई, फोर्स कैसे लगाई आपने, ऐसे लगाई, क्लियर। तो आप और बॉडी हमारी मूव करती है कहां पर, सपोज बॉडी हमारी यहां पर आ जाती है। ऐसा होता है कभी? आप सोच, सोचोगे सर ऐसा तो हो ही नहीं सकता। अभी मैं एग्जांपल दूंगा आपको। हमने डिस्प्लेसमेंट यहां दिखा दिया, हमारे अकॉर्डिंग बॉडी यहां पर आनी चाहिए थी। मैं डॉटेड से दिखा रहा हूं इमेजिनेशन कि जब मैं फोर्स लगाऊंगा ऐसे तिरछा लगाऊंगा फोर्स, तिरछा फोर्स लगाऊंगा तो बॉडी कहां जानी चाहिए, यहां पर जानी चाहिए। पर बॉडी कहां दिखाई मैंने, यहां पर दिखाई। तो आपको एग्जाम्पल याद रखना है कैसे। For example you are having a dining table, dining table का जो हाइट है वो थोड़ी सी ज़्यादा है आपकी हाइट से, और मैंने आपको बोला कि बेटा इसको थोड़ा सा खिसकाना, तो आप क्या करते हो उसके कॉर्नर पे, उसके एज पे फोर्स लगाते हो। फोर्स जब आप लगाते हो तो ऐसे लगाते हो ऊपर की तरफ, और जो टेबल है वो आगे की तरफ खिसकती है। ठीक ऐसे ही होता है ना। या लेक्चर स्टैंड, आपके जो टीचर का लेक्चर स्टैंड होता है अगर किसी छोटे बच्चे को कहें कि बेटा थोड़ा खिसकाना क्योंकि उसकी हाइट तो है नहीं इतनी ज़्यादा, तो वो फोर्स धक्का लगाएगा, हो सकता है थोड़ा सा धक्का वो ऊपर की तरफ लगाए, लेकिन लेक्चर स्टैंड जो है वो फर्श पे थोड़ा आगे चला जाता है, डिस्प्लेस होता है in the X direction, in the X direction. ये कौन सी डायरेक्शन मान ली मैंने, एक्स एक्सिस, ऐसे मूव करता है ना कि ऐसे, यानी यहां पर डिस्प्लेस नहीं होता। तो इस केस में अगर आपको कोई कहे कि what is the right formula for calculating the work done on this block, ये तो पता ही है आपको कि फोर्स लगाया इधर और बॉडी गई इधर, और जबकि हमने पढ़ा था फोर्स की डेफिनेशन, नहीं work की डेफिनेशन क्या पढ़ी थी हमने, work की डेफिनेशन आपको अभी मैंने स्टार्टिंग में बताई कि work कब काउंट होता है, जब फोर्स लगाएं और बॉडी डिस्प्लेस करे फोर्स की डायरेक्शन में ही, ठीक, फोर्स की डायरेक्शन में, तो work is said to be done. ऐसे ही होता है। अब हमने फोर्स लगाया इधर और बॉडी चली जाती है इधर, तो प्रॉब्लम क्रिएट होगी ना आपके पास। तो अगर हम ध्यान से देखें, ये एक एंगल है, ये क्या आपका थीटा एंगल है, ये तो समझ में आ रहा है आपको, ये एक्स एक्सिस और ये कितना एंगल है, थीटा एंगल मैंने यहां पर दिखा दिया, this is the theta angle. अब आप समझिए, यहां पर ध्यान से समझिएगा, मान लीजिए फोर्स है, मैंने यहां पर दिखा रहा हूं, आपको समझ में आएगा, this is F vector और यहां पर मैंने प्लस बना दिया और इसको आगे की तरफ लिया, this is your X axis. अब यहां से ये एंगल कितना है आपका, थीटा है, तो इसका ये जो कंपोनेंट होगा ये क्या हो जाएगा आपका, एफ कोस थीटा, क्लियर। और ये क्या हो जाएगा आपका, स्ट्रेट बनाना थोड़ा सा आपको सीधा बनाना है बिल्कुल, ये हो जाएगा आपका एफ साइन थीटा। क्लियर ये बात समझ पा रहे हैं? कंपोनेंट फॉर्म आपने काइनेमेटिक्स में I think पढ़ी होगी, अगर नहीं पढ़ी तो आप कमेंट कीजिएगा, then I just make another video on that points. तो आपको समझना है ये F sine theta and F cos theta, clear. ये कह सकते हो कि ये फादर है, आप थोड़ा सा याद भी रखोगे, ये फादर है और ये डॉटर है और ये क्या है आपका सन है, यानी फादर के दो हिस्से कर दिए, एक सन और एक डॉटर। आपको पता है कि डॉटर जो है हमेशा सीधी ही चलती है, जहां पर फादर चलेगा वो चलेगी, लेकिन जो बच्चा है, बॉयज है, वो हमेशा क्या होगा, उसका तो सर ऊपर ही रहेगा, वो क्या करेगा, शरारती है, वो कहेगा, नहीं मैं तो नहीं चलता आपकी डायरेक्शन में। तो यहां पर क्या होगा, इसी डायग्राम को अगर मैं थोड़ा रब करूं तो आप समझिएगा कि क्या होने वाला है। इसी डायग्राम को मैंने थोड़ा सा रब किया, अब मैं कहता हूं कि हमने एक फोर्स लगाई, ध्यान से देखिएगा, मैंने एक फोर्स लगाई एफ कोसाइन थीटा। अब एफ कोसाइन थीटा फोर्स लगाने से बॉडी कहां चली जाती है, in the direction of applied force, यानी एस जो आया आपका उसकी डायरेक्शन और इस एफ कोस थीटा की डायरेक्शन, इसकी डायरेक्शन क्या है, सेम है। तो work का फार्मूला क्या था आपका, याद होना चाहिए, work का फार्मूला था फोर्स गुना में क्या था, डिस्प्लेसमेंट।
कुछ बुक्स में डिस्टेंस भी दिया हुआ है, क्योंकि हम स्ट्रेट मोशन पढ़ रहे हैं, डेट्स वाई यहाँ पर डिस्टेंस भी ले सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा आपको इलेबोरेट कर रहा हूं फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। तो फोर्स की वैल्यू यहां पर एफ ना होके क्या है, एफ कोसाइन थीटा, और ये क्या आपका एस है, तो W is equal to F S cosine theta, F S cosine theta. इसको क्या लिखेंगे, F vector dot S vector, F vector dot S vector. Clear ये चीज समझ आ रही है सभी को? I think सभी, अ, इंजॉय कर रहे होंगे इस चीज को समझते हुए कि W is equal to हमने, हमने क्या पढ़ा, एफ डॉट एस। अब ये क्या चीज है इसको समझिएगा। अगर आपसे कोई पूछता है what is the exact formula for the work done, तो आप लिखोगे जो W है it is the dot product, it is the dot product of force and displacement, force and displacement. Note down करेंगे इस चीज को कि क्या है dot product of force and displacement. और डॉट प्रोडक्ट जो होता है आपका, जब भी डॉट प्रोडक्ट आता है अपने दिमाग में डाल लीजिएगा, डॉट प्रोडक्ट जहां पर भी आएगा वो क्वांटिटी आपकी कैसी बनेगी, स्केलर क्वांटिटी बनेगी। तो ये कैसी क्वांटिटी बन जाएगी आपकी, स्केलर क्वांटिटी। वेक्टर नहीं है, यहां पर वेक्टर है, यहां पर भी वेक्टर है, लेकिन जैसे ही इस डॉट का आंसर आता है आपका डॉट इसके साथ इंक्लूड हो जाता है, तो उस केस में हम ये बोलेंगे कि आपका जो आंसर है वो हमेशा क्या आएगा, स्केलर वन। क्लियर हो रही है ये बात? क्लियर हो रही है सभी को? तो नोट डाउन करेंगे कि W is equal to F dot S, F vector dot S vector. Note down कीजिए इसको फटाफट से। अब नेक्स्ट आता है आपका nature of work done. Nature of work done, ध्यान दीजिएगा, nature of work done. Nature जो हमारा यहां पर शो करता है कि positive work कब होगा आपका और negative work कब होगा। ध्यान दीजिएगा, positive कब होगा और negative कब होगा। अब आप समझिए कि positive work क्या है, कैसे निकलेगा ये positive work. अगर फोर्स का कंपोनेंट, ध्यान दीजिएगा मैं लिख रहा हूं शॉर्टकट में, मैं इसके बारे में ज्यादा डिटेल नहीं दूंगा। अगर फोर्स का कंपोनेंट, फोर्स का component is in the direction of displacement, direction of displacement, तो work जो है हमारा क्या होगा, positive होगा। इसको थोड़ा बड़ा आसानी से मैं समझाऊंगा, समझ पाएंगे। अगर आपसे पूछ लिया जाता है कि work डन कब positive होगा, तो आप बोलोगे if the component of force, again ध्यान से सुनिएगा, if the component of force is in the direction of displacement then work is said to be positive, then work is said to be positive. मैंने उसको शॉर्टकट में लिख दिया कि अगर फोर्स का component in is in the direction of displacement है तो work डन क्या होगा आपका, positive. कैलकुलेट करते हैं, समझते हैं इस चीज को। मान लीजिए हमारे पास ये कोई बॉल है या कुछ भी ऑब्जेक्ट मान लीजिए, यहां पर इसका सेंटर है, इस सेंटर पे फोर्स लगा हमारा एफ वेक्टर और फुटबॉल हमारी कहाँ चली जाती है? यहाँ चली जाती है। क्लियर? ये इसका सेंटर हो जाता है। अब आप सोचिए कि फुटबॉल यहाँ गई तो डिस्प्लेसमेंट कहाँ लिखेंगे हम? ये मैंने एरो लगा दिया, डायरेक्शन भी दे दी। अब इसका कंपोनेंट ये ले लिया हमने थीटा, और यहाँ पर क्या आएगा? F cosine theta, F cosine theta, यानी इस फोर्स का एक हिस्सा, दो पार्ट हैं, एक सन एंड डॉटर। तो ये कौन सी है? एक तरह से मान के चलिए डॉटर है। मैं थोड़ा एग्जांपल ले रहा हूं ताकि आपका इंटरेस्ट बने, हालांकि फिजिक्स में कहीं नहीं लिखा होगा ये डॉटर है। This is imagination so that it become easier to understand to all of you. तो हमने मान लिया डॉटर, क्योंकि डॉटर सीधी होती है, वो हमेशा पापा की, अ, बातों में ही बात रखती है कि हाँ पापा ने बोला सही तो उसने बोला सही, तो डायरेक्शन दोनों की क्या होगी? सेम। तो यहां पर हमारे पास क्या है? एस कोसाइन थीटा। ठीक, अब आपको समझना है कि यहां से हमारा जो W है, W किसके बराबर आएगा? F cos theta, again साथ में क्या लिखा? S, ये क्या बन जाएगा आपका? F S cosine theta, F S cosine theta. अब आप ध्यान से चलिएगा मैथमेटिक्स की तरफ। मैथमेटिक्स में आपने पढ़ा है कि कोसाइन की जो वैल्यू है, अगर वो थीटा आपका लेस देन 90 डिग्री है, यानी एक्यूट है, क्या है? एक्यूट एंगल है, एक्यूट एंगल है, तो कोस थीटा की वैल्यू अगेन क्या आएगी? positive आएगी। समझ रहे हैं ना आप? जैसे cos 30 degree, cos 30 degree की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए क्या है। Cos 60 degree one by two आप सभी को पता है। कोस 0 कितनी वैल्यू है? 1 है। तो it means क्या हो रहा है कि जब आपके पास कोसाइन का जो एंगल दे रखा है वो एक्यूट है, I mean to say less than 90 है, तो उसको कैलकुलेट जब भी करोगे तो आंसर कितना आएगा? positive आएगा। तो यहां पर हमारे पास आंसर जो आएगा वो आएगा plus F S, plus F S. तो प्लस एफ एस जो है आपका, ये क्या होगा आपका? Positive work done. Note down कीजिए बेटा इसको फटाफट से। अब हम कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं जिसके थ्रू हमें समझेंगे positive work डन के बारे में। एग्जाम्पल्स लेते हैं, छोटे-छोटे से एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए कोई बॉडी है, ये बॉडी ले ली आपने, ये बॉडी ऊपर से नीचे की तरफ गिर रही है। कहां पर गिर रही है? अर्थ के पास, अर्थ की सेंटर की तरफ चल रही है बॉडी। अब मान लीजिए इसका मास कितना है? एम है, तो इस पे ग्रेविटेशनल फोर्स कितना लगेगा? F is equal to M G. Clear है बात? ये तो पता है सभी को कि इस पे फोर्स कितना लगेगा। आपको भी पता है किसी भी चीज को हम छोड़ते हैं तो कहां गिरती है? अर्थ की तरफ गिरती है, यानी toward the centre of earth. तो यहां पर हमारे पास फोर्स कितना है? एम जी है। अगर एम जी फोर्स है हमारे पास तो यहां से बॉडी कहां पर आ जाएगी? यहां पर आ जाएगी। तो डिस्प्लेसमेंट कहां हुआ?
यहाँ पर, और फोर्स कहाँ पर है? एम जी भी नीचे की तरफ है, तो work डन कितना होगा? एफ एस कोसाइन थीटा देखा जाए तो, तो हमारे पास एफ कितना है? एम जी, एस की जगह पे कितना आएगा? एच आ जाएगा। और दोनों ही एरो, दोनों ही एरो कैसे हैं? सेम डायरेक्शन में है, यानी हम ऐसे कह सकते हैं कि दोनों ही एरो हमारे कैसे हैं? नीचे की तरफ हैं। अगर दोनों एरो नीचे की तरफ हैं तो एंगल कितना होगा? कितना होगा? कई बच्चे कह रहे हैं सर 90 होगा, 90 नहीं होगा बच्चे, वो कितना होगा? जीरो होगा, क्योंकि जब भी आप एंगल बनाते हो दो लाइनें ऐसी होती है तो फिर कितना होता है एंगल? जीरो। अगर इसको थोड़ा सा करूंगा 30, फिर कितना हो जाएगा? 90। तो समझ पाइए दोनों टिप एक ही डायरेक्शन में है, दोनों टिप एक ही डायरेक्शन में है, तो एंगल कितना हो जाएगा? जीरो। तो cos zero degree that is equal to plus M G H, ये क्या हो जाएगा आपका? positive work डन हो जाएगा। क्या हो जाएगा आपका? ये positive work डन हो जाएगा। क्लियर है ये चीज? ये भी आसान सा एग्जाम्पल है। सेकंड एग्जाम्पल लेते हैं कि मान लीजिए एक हॉर्स है, एक हॉर्स है वो पुल करता है कार्ट्स को, कार्ट को क्या कर रहा है? पुल कर रहा है। यानी एक हॉर्स जो बैलगाड़ी होती है ना, उसका एग्जाम्पल ले रहा हूं मैं, हिंदी में थोड़ा सा डिस्कस कर लेता हूं ताकि इजी रहे। उसको खींच रहा है, तो जो आपका, अ, बैल है वो गाड़ी को पी-, आगे की तरफ खींच रहा है ना, और गाड़ी भी कहाँ जा रही है? आगे की तरफ। बैल भी कहाँ जा रहा है? फोर्स कहाँ लगा रहा है? आगे की तरफ। तो फोर्स उसने कहाँ लगाया? आगे की तरफ, और डिस्प्लेसमेंट भी कहाँ पर आया? आगे की तरफ। तो दोनों में एंगल कितना होगा? एफ एस कोसाइन जीरो डिग्री, तो हमारा आएगा positive एफ एस, क्योंकि कोस जीरो कितना होता है पता ना बच्चों? कोस जीरो डिग्री होता है आपका प्लस वन, ये नोट कर लीजिएगा, कोस जीरो होता है प्लस वन, ठीक। और कोस 180 कितना होता है? माइनस वन, और कोस 90 कितना होता है? जीरो। ये तीन पॉइंट यहां पर यूज होने वाले हैं। तो बड़ा सिंपलेस्ट तरीके से मैं आपको समझा रहा हूं कि जो आपका positive work होगा कब होगा, जब बैल जो है कार्ट को खींच रहा है तो बैल भी आगे चलता है आपको पता है, और कार्ट भी उसके पीछे पीछे खींचती चली जाती है। तो डिस्प्लेसमेंट और फोर्स जो है वो दोनों ही आपकी कैसे हैं? सेम डायरेक्शन में है। तो are you getting my point? I think you are really enjoying the physics. तो ये चीज़ आपके दिमाग में डालनी है, साथ साथ में एंजॉय कीजिए, नोट डाउन कीजिए और हर चीज़ को अपनी कॉपी पे जरूर उतारिएगा ताकि आपकी जो क्वे-, अ, क्लैरिफिकेशन है रिगार्डिंग टॉपिक्स वो क्लियर होती चली जाए। जब तक हम नहीं लिखेंगे, जब तक हम नहीं पढ़ेंगे, तब तक रिटेन नहीं होता मेमोरी के अंदर। तो ध्यान दीजिएगा, क्लियर? ये चीज़ नोट कीजिए फटाफट से। तीसरा एग्जाम्पल मैं ले रहा हूं थोड़ा सा अंडरस्टैंड करने के लिए। मान लीजिए यहां पर एक दीवार है, दीवार के साथ आपने क्या किया, यहां पर एक पेंच लगाया और इसके साथ एक स्प्रिंग रख दिया, क्लियर, और इसके साथ एक हमने हैंडल लगा दिया, क्लियर। अब आप समझिए क्या होगा। मान लीजिए एक इंसान है, यहां पर एक पर्सन खड़ा हुआ है, उस पर्सन ने इसको पकड़ लिया, क्लियर। अब ये पर्सन जाना चाहता है इस साइड, मोशन किस साइड करना चाहता है? इस साइड। तो सेकंड डायग्राम देखिए क्या होगा, तो फोर्स कहाँ लग रही थी, आप सोचिए फोर्स कहाँ लग रही थी, इधर। और स्प्रिंग कैसे खींचा, स्प्रिंग भी कहाँ गया, इधर। तो दोनों डायरेक्शन देखिए, फोर्स की डायरेक्शन और इस डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन क्या हुई, सेम हुई। तो कोसाइन 0 डिग्री कितना हो जाएगा, 1। तो W is equal to कितना हो जाएगा, F S cosine 0 degree, that is equal to positive F S. तो work डन क्या हो जाएगा आपका, positive हो जाएगा। ये भी एग्जाम्पल आपका है। I am taking all very simple example so that you can understand, uh, the positive work clearly. Note down कीजिए इसको भी। अब करते हैं हम negative work done. Negative work done basically क्या होगा, negative work डन में अगर हम समझे थोड़ा सा कि अगर फोर्स का कोई कंपोनेंट, समझिएगा, फोर्स का कोई कंपोनेंट अपोजिट डायरेक्शन में हो डिस्प्लेसमेंट की, तो कहेंगे work डन कैसा आएगा, negative आएगा। समझेंगे इस चीज को। फॉर एग्जांपल मान लीजिए ये हमारे पास कोई बॉडी है और बॉडी के अंदर ये हमारा, अ, एक्स एक्सिस की लाइन ले ली मैंने यहाँ पर, क्लियर। अब यहाँ पर हमारी फोर्स let us suppose ऐसे लग रही है, ये हमने ले ली फोर्स एफ वेक्टर, तो ये एंगल कितना हो जाएगा आपका, थीटा हो जाएगा। आप समझिए ये एंगल कितना है, थीटा, क्या ये एक्यूट है या ऑब्ट्यूस है, तो आपको पता होना चाहिए ये एंगल कैसा है, ऑब्ट्यूस है, ऑब्ट्यूस एंगल है। इस केस में अगर आप ध्यान से देखेंगे ऑब्ट्यूस एंगल है, तो यहां पर आप कैलकुलेट करोगे जो फोर्स का कंपोनेंट आएगा, फोर्स का जो कंपोनेंट आएगा, ध्यान से देखिएगा, फोर्स का कंपोनेंट अगर ये थीटा है तो अगर हम यहां पर देखें तो यहां पर हमारा क्या आएगा, F cosine theta, F cosine theta. अब आप समझिएगा कि क्या होने वाला है कंपोनेंट, यानी हम लिखेंगे एफ एस कोसाइन थीटा। अगर इस डायग्राम को भी आप भूल जाओ, अगर मैं इसको भी रब भी कर देता हूं, तो आप ये समझिए थीटा, थीटा क्या है आपका 90 डिग्री से अबव है, थीटा क्या है आपका 90 डिग्री से अबव है। और जब कोस थीटा की 90 से अबव चलते हैं ग्राफ में, अगर आप टेबल चेक करेंगे तो यहां पर हमारे पास इसकी वैल्यू, केवल इसकी वैल्यू क्या आएगी, negative आएगी। तो हमारे पास work डन कितना आएगा, minus F S, minus F S. समझिएगा इस चीज को, माइनस एफ एस आएगा, क्योंकि जब एंगल आपका 90 डिग्री से अबव होगा उस केस में उसका आंसर हमेशा negative में आएगा, चाहे माइनस पॉइंट फाइव हो, माइनस वन बाई टू हो, आपके काफी सारे आंसर्स निकल सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन दी एंगल्स। तो यहां पर क्या आएगा, माइनस एफ एस। तो नोट डाउन कीजिएगा इसको भी। अब इस चीज कंसेप्ट को समझिए कि यहां पर एफ कोस थीटा क्यों आया, एफ कोस थीटा। तो समझिए इस चीज को। मान लीजिए हमारे पास, आप सोचेंगे कि सर ने अब मान लो ये आपका एफ था और यहां पर हमारे पास थीटा था, तो ये आपका आया था एफ कोस थीटा, ये चीज आई थी ना एफ कोस थीटा। अब आप कहोगे सर यहां पर कैसे कोस थीटा आ गया, तो समझिएगा इस चीज को, आप समझने की कोशिश करते हैं। देखिए इस चीज को, ये एंगल कितना हो जाएगा 180 minus theta. Are you getting my point? This is 180 minus theta. तो यहां पर कितना आएगा, एफ कोसाइन 180 माइनस थीटा। अब क्वाड्रेंट पे चलते हैं, 180 माइनस थीटा, यहाँ तक तो 90 होता है, आपको पता है, बायो स्टूडेंट थोड़ा ध्यान देंगे, यहाँ तक कितना है, 90 डिग्री है, और यहाँ पर यहाँ से यहाँ तक कितना है, 180 डिग्री है। अगर 180 में से कुछ माइनस करूँगा तो किस क्वाड्रेंट में आएगा, किस पार्ट में आएगा, किस घर में आएगा, इस घर में आएगा। और इस घर में सिर्फ साइन positive होता है, सिर्फ साइन positive होता है, लेकिन इसके अलावा साइन और कोसा-, कोसिकेंट positive होता है, बाकी सारे क्या होते हैं, negative. तो अब ये क्या है, कोस, तो कोस और साथ में क्या है 180, 180 का मतलब नो चेंज, तो यहां पर कितना आएगा, एफ कोस थीटा, क्योंकि चेंज नहीं हुआ ना, 180 जहां पर भी आएगा कोस का कोस ही रहेगा, लेकिन इस क्वाड्रेंट में साइन और कोसिकेंट ही positive होते हैं, तो यहां पर इसकी जगह पे क्या आएगा, यहां पर थोड़ा रब कर रहा हूं, देखना इसको क्या लिखेंगे, minus cosine theta, minus cosine theta. तो work डन कितना आएगा, work डन कितना आएगा, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। फोर्स कितना है यहां पर, minus F cos theta into में एस, तो कितना आएगा, F S cos theta minus का। तो आप समझिए क्या चीज है, ये सारा का सारा क्या आ गया आपका, माइनस में आएगा। अगर हम वैल्यू पुट करते हैं तब भी माइनस में आएगा, अगर हम डेरिवेशन करते हैं तब भी क्या आएगा, माइनस में आएगा। मान लीजिए यहां पर आपका एंगल कुछ होता, मान लो 270 डिग्री का एंगल होता आपका, तो क्या होता, 180 होता तो क्या होता। अगर 180 लगा लीजिए, 180 केस का अभी मैं, अ, एग्जाम्पल से समझाता हूं आपको। एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल लेते हैं फर्स्ट। अब लेते हैं हम work डन, किस क्या शो करना है हमें, negative work done. Negative work done के लिए अगर हम ध्यान से देखें कि अगर कोई बॉडी स्लाइटली रब करती है, स्लाइटली रब करती है on a horizontal rough surface, तो डिस्प्लेसमेंट कैसी होगी। मान लीजिए ये बॉडी है और इसको खिसका रहे हैं, ये फर्श है आपका, फ्लोर है, इस फ्लोर पे हमने इसको इस तरफ खींचा, क्लियर, हमने इस तरफ खींचा। ध्यान से देखिए, मैं ले रहा हूं कि हमने सेल्फ ले रहा हूं, हमने खींच दिया इसको अपने आप, और ये बॉडी आपकी यहां पर चली जाती है, क्लियर, ये बॉडी आपकी यहां चली जाती है। तो डिस्प्लेसमेंट यहां से यहां सेंटर टू सेंटर लेना है, ध्यान दीजिएगा इस चीज को, ये सेंटर है, ये क्या आएगा आपका एस वेक्टर, <coughs> ठीक है, एस वेक्टर आएगा। लेकिन क्या इसके अलावा भी कोई फोर्स यहां पर एग्जिस्ट कर रहा है? तो डेफिनेटली कर रहा है, आप सभी को पता है, friction force. Friction force, friction force का काम क्या होता है? टू रेजिस्ट और to oppose the motion. Motion कहां जा रहा है? इधर। फ्रिक्शन का काम क्या है? इसको रोकना, यानी फ्रिक्शन ने क्या किया, इस साइड फोर्स लगाया। हम कहां जा रहे हैं? हम इसको इधर की तरफ खींच रहे हैं। फ्रिक्शन कहां लग रहा है? इस साइड लग रहा है। तो फ्रिक्शन कहां लगता है? फ्लोर में और इसके सरफेस में। तो हमने यहां पर लिख दिया एफ एफ। क्या लिख दिया? एफ एफ का मतलब फ्रिक्शनल फोर्स। तो यहां पर हमारे पास क्या आएगा? W is equal to F F S cosine 180 degree. समझ पाए हो? क्योंकि इसके बीच में और इसके बीच में ये एंगल, ये वाला एंगल कितना आएगा? 180 डिग्री। 180 कोस 180 कितना होता है? माइनस, तो एफ एफ एस ये क्या हो जाएगा आपका? माइनस में work डन हो जाएगा, negative work डन हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा, negative work डन हो जाएगा। नोट डाउन कीजिएगा इस चीज को कि क्या हो जाएगा, ये negative work डन हो जाएगा। क्लियर? अब दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं कि किसी बॉडी को, ये अर्थ है आपकी, हमने यहाँ पर क्या ले लिया, अर्थ ले ली, और एक ये बॉडी ले ली हमने, मान लीजिए फुटबॉल है या कोई टीन का डब्बा है या ईंट है आपकी, इसको हम ऊपर ले रहे हैं, लिफ्ट कर रहे हैं ऊपर की तरफ। क्लियर? हम यहाँ पर ले जाते हैं, ध्यान दीजिएगा, हम इसको यहाँ पर लेके जा, जा, जा रहे हैं, तो ये S is equal to H, समझ पाए हैं? S is equal to H मान लिया या एस मान लीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन बॉडी के ऊपर फोर्स, ग्रेविटेशनल फोर्स कहाँ लग रही है? नीचे की तरफ। क्लियर? नीचे की तरफ लग रही है, बॉडी कहाँ जा रही है? अपवर्ड जा रही है। इन दोनों के बीच में एंगल कितना होगा? 180 डिग्री। तो फिर अगेन फार्मूला क्या होगा? F S cosine of theta, F कितना है आपका? एम जी, ये एच है, कोसाइन के साथ कितना आएगा? 180 डिग्री, तो कितना आएगा? माइनस एम जी एच। तो work डन कितना आया आपका? ध्यान दीजिए, work डन कितना आया? negative आया, माइनस एम जी एच आया आपका। क्लियर है? समझ पा रहे हैं इस चीज को? कैसा आया आपका? Minus F M G H. Clear? Note down करेंगे इसको। इसके बाद हम zero work पे चलने वाले हैं। अब आता है हमारा zero work done. Zero work done को समझने के लिए, अ, आप नोट कीजिएगा, सबसे पहले हमें फार्मूला लिखना है F S cosine theta. Clear? F S cosine theta. अब टर्न बाय टर्न समझेंगे। मान लीजिए पहला पॉइंट मैं लेता हूं F is equal to zero newton, यानी कोई फोर्स ना लग रहा हो, कोई फोर्स ना लग रहा हो, तो डब्ल्यू कितना होगा हमारे पास? F S cosine theta. F कितना? जीरो गुना में एस गुना में cosine theta, that is equal to zero joule. Joule क्या है? work की यूनिट है, यानी जूल में हम work को मेजर कर सकते हैं। ठीक है, सेकंड केस क्या होगा? मान लीजिए एस जीरो है, एस जीरो मीटर है, तो डब्ल्यू कितना आएगा? एफ गुना में एस गुना में कोसाइन थीटा, तो एफ गुना में जीरो गुना में कोसाइन थीटा, ये जीरो, तो आंसर फिर कितना आएगा? Zero joule. समझिए कि अगर किसी बॉडी पे फोर्स ही नहीं लग रहा, फोर्स ही नहीं लग रहा, तो work डन तो जीरो ऑटोमेटिकली, ये तो बड़ा सिंपल सा कंसेप्ट है। दूसरा है एस जीरो, पर एफ तो जीरो नहीं है यहाँ पर, तो समझिए इस चीज को भी कि मान लीजिए एक दीवार है, आपकी दीवार है और दीवार पे आपने फोर्स लगाया, फोर्स तो लगा रहे हैं, क्या दीवार अपनी जगह से हिलती है? नहीं हिलती, तो डिस्प्लेसमेंट कितना आया? जीरो आया। अगर डिस्प्लेसमेंट जीरो आया तो work डन भी कितना होगा? जीरो। क्लियर ये चीज? ये दो पॉइंट आपको समझने हैं। तीसरा पॉइंट आपका इंपॉर्टेंट है जो आपको समझना है, मान लीजिए इसकी बात करते हैं, कोसाइन, थर्ड पॉइंट जो हमारा है, अगर कोसाइन थीटा जीरो आए, कोसाइन थीटा जीरो यानी इस टोटल की वैल्यू जीरो के बराबर आए, तब क्या होगा? तब भी जीरो आएगा work. तो इसकी एक स्पेशल कंडीशन होगी, कोसाइन थीटा जब जीरो होगा तो थीटा की वैल्यू कितनी आएगी? 90 डिग्री। इसका मतलब कोसाइन 90 कितना होता है पता है ना सभी को, कोसाइन 90 जीरो, कोसाइन 90 यहां पर जीरो होगा। अगर ये जीरो होगा तो मल्टीप्लाई करके सारा का सारा work कितना आ जाएगा? जीरो आ जाएगा। तो आप समझिए कैसे आएगा, F S cosine 90 degree, तो ये जीरो आएगा, एफ गुना में एस गुना में zero, that is equal to zero joule. इसका मतलब work डन जीरो कब होगा? जब फोर्स आपकी परपेंडिकुलर हो डिस्प्लेसमेंट के। क्या ऐसा केस कभी देखा है आपने? तो देखिए जरूर ऐसा केस होता है जो आपको पता होना चाहिए। ये आपकी यहां पर सेंट्रीपिटल फोर्स होती है F C, clear, F C, और बॉडी मान लीजिए ऐसे मूव कर रही है तो डिस्प्लेसमेंट कहां आएगा? ऐसे आएगा। क्योंकि मान लीजिए आपने एक धागे के साथ, ये भी सोच लीजिए एक धागे के साथ एक आपने पत्थर को बांध दिया, पहले पत्थर यहां पर होगा, फिर पत्थर यहां पर होगा, फिर पत्थर यहां पर होगा, जब रोटेट करेंगे, लेकिन धागे की तरफ जो टेंशन है वो इनवर्ड होती है, या सेंट्रीपिटल फोर्स की बात करें वो भी कहां होती है? इनवर्ड होती है। तो इन दोनों के बीच में एंगल कितना आएगा? 90 डिग्री। कितना एंगल आएगा? 90 डिग्री। तो उस केस में भी आपका क्या कहेंगे हम, work डन कितना होगा? जीरो होगा। दूसरी चीज, अगर मान लीजिए कोई आदमी है वो मोशन में है, चल रहा है, वो ध्यान दीजिएगा वो क्या है, मोशन में है। मोशन में अगर है, उसके सर पे कोई फुटबॉल या कोई वजन रखा हुआ है, कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ठीक, तो इसका जो वेट होगा वो कहाँ होगा? एम जी, कहां पर होगा? नीचे की तरफ। तो अगर मैं इसको नीचे की तरफ दिखा दूं ऐसे, ये मैंने दिखा दिया एम जी, मैं थोड़ा दिखा रहा हूं विजिबल हो जाएगा, मैंने यहां पर दिखा दिया, ये कितना होगा? एम जी। तो ये एंगल कितना हो गया, ध्यान से देखिए कितना एंगल है, 90 डिग्री। अगर कोस थीटा 90 डिग्री है तो 90 डिग्री पे आंसर कितना आएगा आपका, समझ पा रहे हैं, आंसर कितना आएगा आपका, जीरो ही तो आएगा। तो इसका मतलब आंसर क्या हुआ आपका, जीरो जूल होगा। अगर हम बात करें पेंडुलम की, पेंडुलम का कंसेप्ट भी लेते हैं, वो आपको समझ में आना चाहिए। पेंडुलम पता है ना, घड़ी वाला पेंडुलम की बात कर रहा हूं, घड़ी में जो बॉब होता है वो ऐसे ऐसे मूव करता है, किससे बंधा होता है, मान लीजिए एक धागे से बंधा होता है, वहां तो रोड होती है, वो सेल से ऑपरेट करता है। लेकिन अगर मैं एक धागे के साथ एक बॉल को, हैवी बॉल को बांध दूं मेटल की, तो वो ऐसे से ही करेगी ना आपकी, सिंपल हार्मोनिक मोशन करेगी, वाइब्रेट करेगी, सिंपल लैंग्वेज में को बोलता हूं। तो ये क्या होगा, टेंशन कहां पर होगी आपकी, ऊपर की तरफ, यानी एक फोर्स जिसकी वजह से वो बंधी हुई है वो कहां पर होगा, ऊपर की तरफ। अब बॉल कहां जाएगी, इस साइड जाएगी, तो इसमें एंगल कितना है, 90 डिग्री। अब एंगल 90 डिग्री है, अगेन एंगल 90 डिग्री है तो work डन कितना होगा, zero होगा। क्लियर? तो आज टॉपिक हमने क्या क्या पढ़ा है उस चीज़ को थोड़ा सा, अ, इलेबोरेट करते हैं। पहली डेफिनेशन हमने work की की, work क्या होता है, फिर हमने ये समझा कि साइंटिफिक work की, अ, क्या फार्मूला क्या होता है, नॉर्मल work क्या होता था जो हम जनरल लाइफ में सोचते थे work होता था, लेकिन फिजिक्स की टर्म में work की डेफिनेशन हमने पढ़ी, work का फार्मूला हमने पढ़ा, फिर कांस्टेंट work क्या होता है by the constant force, sorry, ठीक है, work done by the constant force, उसमें हमने दो फार्मूले आपके डिजाइन किए, एक सिंपल और एक में डॉट प्रोडक्ट वाला। Then after हमने पढ़ा कि नेचर ऑफ work done क्या है, उनके एग्जाम्पल्स क्या हैं, positive work क्या होता है, negative work डन क्या होता है और zero work डन क्या होता है। Hope you are understanding that topic very much clearly, I think so. Thank you very much.